हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे New Zealand versus Bangladesh T twenty मुकाबला, जो न्यूजीलैंड और बांग्लादेश का बीच खेला जाएगा पाँच बजे सुबह में। पाँच बजे सुबह में खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन को लेना चाहिए, अगर बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर को लेना चाहिए, अगर बैलेंस पिच है तो कौन सा ऑलराउंडर को लेना चाहिए, और न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करेगा तो कितने एवरेज बन सकता है, जब बांग्लादेश पहले बैटिंग करेगा कितना एवरेज बन सकता है, कौन सा टीम इस मैच को जीतेगा और कौन सा टीम इस मैच को हारेगा, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। वीडियो बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। देखिए, सबसे पहले आ जाता है लोथन दास का। लोथन दास का सिलेक्शन परसेंट कम है, लेकिन रिसेंट के मैच में अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है। टी ट्वेंटी में खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन तीन से चार नंबर में बैटिंग करने आएगा, जिसके कारण आपको अच्छे खासे पॉइंट देने का संभावना हो सकता है। टी प्रेस्टन जो है ये अच्छे खासे इस टीम का अगेंस्ट किया है, का प्रदर्शन है रिसेंट का, लेकिन सिलेक्शन परसेंट टू है, अगले मैच में फ्लॉप्स हो गया है। इन दोनों के जगह किसी एक के साथ जा सकते हैं, क्योंकि मैं ये हिसाब से बात माने तो लोथन दास के साथ जा सकते हैं। लोथन दास खास प्रदर्शन नहीं किया है, लेकिन रिसेंट के मैच में कुछ अच्छे खासे परफॉर्म कर कर आया है। मैंने एक विकेट कीपर लिए हैं। अब आ जाते हैं बैट्समैन सेक्शन में। बैट्समैन सेक्शन में डी वेस्ट है, जिनका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया। क्या ये आज के मैच में चलेगा या नहीं? जिस तरह अगले मैच में फ्लॉप्स हो गया वह आज भी अगले मैच में की तरह आज भी फ्लॉप्स होगा, ये भी बताएंगे। देखिए, सबसे पहले मैं बता देता हूँ पिच रिपोर्ट के बारे में। पिच रिपोर्ट जो है वो बैलेंस पिच है, गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर 136 है। वेन्यू बाय ओवल माउंटेन्स मांगरियाला में खेला जाएगा, मांगरियाला में खेला जाएगा। और सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, और यहाँ पर देखिए हर एक प्लेयर के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि टॉस होने के बाद डिसाइड हो जाता है, अच्छे अच्छे बॉलर बैठ जाता है, अच्छे अच्छे बैट्समैन को ड्रॉप कर कर नए नए खिलाड़ी का एंट्री मार देता है। अगर आपको पूरा बात पता रहेगा, अगर पूरी जानकारी रहेगा तो आप अपने टीम अच्छे क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए जे फिलिप्स, भाई जे फिलिप्स एक ऐसा बॉलर बैट्समैन है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छे खासे पॉइंट देने का संभावना है। नासुरन ने रिसेंट के मैच में खास प्रदर्शन नहीं किया है, अगले मैच खेला है।
उनतीस पॉइंट दिया है ठीक ठाक। एम चैम्पियन जो काफ़ी नीचे आता है। एफ लियोन रिसेंट के मैच में काफ़ी अच्छे कर रहा है, कभी अच्छे स्कोर करता है कभी नहीं, अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है। यहाँ पर देखिए, उससे पहले मैं आपको पिच रिपोर्ट के बारे में बता देता हूँ। पिच रिपोर्ट जो बैलेंस पिच है तो ज़्यादा बैट्समैन को आपको नहीं लेना है, ज़्यादा बैट्समैन को नहीं लेना है। आप बॉलर सेक्शन में आइए, मिथल स्टार को आप अपने टीम में रख सकते हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए जॉनसन खास विकेट नहीं निकालता है, लेकिन एक आध मैच में अच्छे खासे स्कोर कर दिया है और विकेट मिल गया है, जिसके कारण अच्छे खासे लोग इसे अपनी टीम में लेकर जा रहा है। अब यहाँ पर मेहदी हसन को आप रख सकते हैं क्योंकि अच्छे खासे हैं, इस टीम का अगेंस्ट अच्छे खासे विकेट निकाल कर जा रहा है। अब बॉलर से बॉलर सेक्शन में आइए, टी साउथ, भाई टी साउथ बड़ी कमाल के कर रहा है। असलम को अपने टीम में पिक कीजिएगा, आइसोर खेलेगा तो डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर होगा, सिलेक्शन परसेंट कम है, आप अपने टीम में ज़रूर रखिएगा क्योंकि आपके लिए अच्छे खासे पिक रहने वाला है। नीचे रखने के बाद एन एम वाला को रखिएगा। यहाँ पर रहमान जो है अगले मैच में दो विकेट निकाल के गया है और आप चाहें तो इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं रहमान के जगह किसी और को बॉलर को नहीं लूँगा क्योंकि बॉलर जो है अच्छे स्कोर कर सकता है और कभी फ्लॉप्स भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए रविंद्रा जो है खेलेगा नहीं, मैं एक और बैट्समैन ट्राई कर लेता हूँ। वो बैट्समैन अगर ये खेलेगा तो मैं इसे अपनी टीम में पिक करूँगा। अब नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए सेफ कैप्टन और वॉइस कैप्टन। देखिए ये अगर आप सेफ कैप्टन और वॉइस कैप्टन देना चाहते हैं, ये दोनों खेलेगा तो आप अपनी टीम में कैप्टन वॉइस कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं क्योंकि बैलेंस भी है, आपको लिए अच्छे खासे प्रदर्शन करने को उम्मीद लगा सकते हैं। वॉइस कैप्टन के रूप में इसे ट्राई कर सकते हैं। मैं जानता हूँ जीतने का चांस है, जो यहाँ पर जीतने का चांस है न्यूजीलैंड का, तो फिर भी थोड़ा कैप्टन और वाइस कैप्टन यूनिक आप बना सकते हैं। टी साउथ अपने टीम में इसे रखिए, कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने दिया हूँ। कैप्टन के रूम में ग्रेन मैक्सवेल खेलेगा तो देख लेना कि बॉलर कम रहेगा तो इसे लेना, नहीं तो इसे ड्रॉप कर देना। अब मैं मिथिला स्टार को कैप्टन दिया हूँ, टी साउथ को वाइस कैप्टन, और सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू फिलहाल के लिए किस तरह से रहता है। देखिए फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।